Hello guys, uh, welcome uh, to you all in my YouTube channel. Uh, I hope you all are well. Uh, आप लोग का भी काउंसलिंग की डेट की इंतज़ार होगी। आप लोग uh, इंतज़ार कर रहे होंगे कि कब काउंसलिंग की डेट आने वाली है। देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि 10 नवंबर तक आप लोगों की डेट आ जाएगी, लेकिन देखिए, I am not the chairman of BCC board, I can only figure out. देखिए, ऑल्दो रिजल्ट आप लोग की बहुत पहले डिक्लेयर हो गई, आज आनी चाहिए थी अभी तक काउंसलिंग की डेट, लेकिन ये देखिए एसबीटी है ना, state board of technical education Patna, वो अभी तक सिक्स सेमेस्टर के रिजल्ट डिक्लेयर नहीं की है। अनलेस वो डिक्लेयर करेगी, uh, आप लोग को कुछ नहीं हो सकता, आप लोग का काउंसलिंग का डेट नहीं आने वाला है, क्योंकि उसको क्लियर रिजल्ट चाहिए। लास्ट सेमेस्टर का मार्कशीट मैंडेटरी होता है, आप लोग जानते होंगे। तो आप, आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिनका भी रैंक अच्छा है उनको तो मिलना ही है कॉलेज, या भागलपुर मिले या एमआईटी मिले या पटना मिले। और जिनको, जिनका रैंक ज़्यादा है उनको भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मिलना होगा तो मिलेगा। और देखिए, अगर आप लोगों को लेना ही है तो कंफर्म बीटेक करना ही है जिन किसी भी कैंडिडेट को, तो वो सीरियसली अभी से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आप लोग के पास बहुत सारा टाइम नहीं होगा। कहने को तो लोग कह रहे हैं कि lot of people are saying like दिसंबर से आप लोग की सेशन स्टार्ट होगी, but I don't think so. मेरे हिसाब से आप लोगों की सेशन जैसे चलती है वैसे ही चलेगी। दिसंबर के बदले आप लोग का हो सकता है मे बी आप लोग का जनवरी लास्ट तक आप लोग की एग्ज़ाम हो। क्लियर है? हो सकता है कि आप लोग को जनवरी की लास्ट तक एग्ज़ाम हो। तो देखिए, मैंने सोचा है कि आप लोगों को जितने भी कॉमन कॉमन सब्जेक्ट है या जो कुछ भी हम लोग को आ, लगेगा कि हाँ ये सब करवा देना चाहिए, तो सोच रहे हैं कि जितना भी कुछ है सब्जेक्ट का वो सारे चीज़ का लेक्चर अवेलेबल करा दिया जाए। अगर आप लोग को इंटरेस्टेड हैं आप लोग, तो जितने सारे कैंडिडेट करेंगे कि सर हम ये क्लास चाहिए, ये क्लास चाहिए, तो वो सारी चीज़ को देखते हुए वीडियो बनाया जाएगा कि कितने कैंडिडेट क्या चाह रहे हैं, नहीं चाह रहे हैं। तो देखिए, मैथमेटिक्स का क्लास बेसिकली कल से स्टार्ट होने वाला है। तो जो भी कोई कैंडिडेट मैथमेटिक्स का क्लास करना चाहते हैं तो कौन सा उनका ब्रांच है, ठीक है ना, तो कौन सा ब्रांच है वो, तो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर दीजिएगा कमेंट, उस हिसाब से उसको कंसिडर करते हुए नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को उससे रिलेटेड वीडियो मिल जाएगा। तो let's come to the point, you are watching. देखिए, ये सेकेंड ईयर लेदर टेक्नोलॉजी, जो भी कोई कैंडिडेट लेदर टेक्नोलॉजी लेना चाहेंगे उनको भी they have to read mathematics three. Watch, look here, सिविल, ठीक है ना, सिविल, मैकेनिकल और लेदर टेक्नोलॉजी, इन तीनों, this all three branch holders have to read mathematics 3. Got it? Uh, PD and probability and statistics. Uh, PD, PD stands for partial differential equation. आप लोग डिफरेंशियल इक्वेशन डिप्लोमा में पढ़े होंगे, और बिहार से कोई किए हैं तो I think उन लोगों ने सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ा होगा या किसी ने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा होगा, तो वो तो डिफरेंशियल इक्वेशन था डीई, यानी यहाँ पे आप लोगों को पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ना है, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी वगैरह जो आप लोगों ने टेंथ में पढ़ा था, तो टेंथ में बेसिक पढ़ा था, इस यहाँ पे एडवांस पढ़ना है। और स्टैटिस्टिक्स पढ़ना है आप लोगों को, मीन मीडियन मोड, आ, कुछ, आ, नए टेक्निक के द्वारा, तो ये सब चीज़ आप लोगों को पढ़ना है। तो देखिए ये लेदर टेक्नोलॉजी वालों को ये सब पढ़ना था। And, uh, look here, second year C S यानी कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस के जो भी कोई कैंडिडेट हैं, they have to read differential calculus. It's very easy, it's too easy. आप लोग आराम से डिफरेंशियल कैलकुलस निकाल सकते हैं, तो इसमें कोई टफ टास्क नहीं है। आप लोग one day one night study करेंगे तो आप लोग को कोई वन नाइट स्टडी में आप लोग निकाल सकते हैं सी एस वाले। देखिए अब E C electronics and communication engineering, even they have to read mathematics 3, its code is B S one zero one. Okay, clear है आप लोगों का। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सी एस वाले, सॉरी ये रिपीट हो गई। चलिए mechanical engineering, you can watch here mathematics 3, P D, probability and statistics, ये आप लोगों को पढ़ना है, 4 क्रेडिट का है जो कि बहुत मायने रखता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि सिविल इंजीनियरिंग को तो खैर पढ़ना ही है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं छः नंबर में mathematics 3, probability theory and statistics. Next देखिए, अब देखिए, आ, ये जो है सो मैथमेटिक्स 3 में क्या पढ़ना है। अभी तक हम लोगों ने देखा कि जो भी कोई कैंडिडेट मैकेनिकल के हैं, सिविल के हैं, ईसी के हैं, I think, a, इन तीनों ट्रेड वालों को पीडी पढ़नी है और, अ, मैथमेटिक्स 3 पढ़नी है, सॉरी, और सीएस वालों को भी पीडी पढ़नी है, लेकिन बेसिक पढ़नी है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं कि मैथमेटिक्स 3 में क्या पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पे क्या सब पढ़ना है। बस मैं सिलेबस थोड़ा आप लोग को ओवरव्यू दिलवा देना चाहता हूँ ताकि आप लोग को, आ, अभी से जान लीजिएगा तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए देखते हैं। The PD, you have to read partial differential equation first order, solution of first order, solution to homogeneous and non-homogeneous. These all are the types of partial differential equation. Uh, differential equation of second order by complementary function, function and particular integral. Uh, it means CF and PI.
Basically इन्हीं दोनों नाम से जाना जाता है, complementary function and particular integral method. And you have to read the Laplacian in plane, solution with Bessel function, Legendre function. Now probability, you have to, uh, in probability you have to read probability space, conditional probability, independence, discrete random variables, independent random variables, like correlation. ये देखिए, ये लोग आप लोगों को मीन मीडियन मोड टाइप में पढ़ना है। Expectation of, uh, discrete random variables, moment, variation of sum, correlation coefficient and, uh, Chebyshev's inequality, continuous random variable, यही वगैरह। Basic statistics, measurement of central tendency, moment, skewness, kurtosis, probability distribution, correlation वगैरह। देखिए इसमें बेसिकली आप लोग को क्या से क्वेश्चन आता है, देखिए मैं बता दे रहा हूँ जिन लोगों को भी मैथमेटिक्स थ्री पढ़नी है। देखिए आप लोगों को मेन आएगा, एक आएगा आप लोगों को एप्लीकेशन ऑफ, अ, पीडीई से, एक क्वेश्चन कंफर्म चौदह नंबर का आप लोग का कंफर्म रहे कि फोर्टीन मार्क्स का आएगा। और देखिए एक क्वेश्चन आप लोग को बेसिकली आने वाला है कोरिलेशन से, कोरिलेशन से, ठीक है। और स्क्यूनेस वगैरह सबसे छोटे मोटे क्वेश्चन देखने को आप लोग को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट मैथमेटिक्स थ्री जो पढ़ना है, differential calculus, I think C S वालों को पढ़ना है ये चीज़। देखिए बेसिकली, अ, नॉर्मल डिफ्रेंशिएशन आप लोगों को पढ़ना है, मैक्सिमम मिनिमम वगैरह निकालना है। और वेक्टर कैलकुलस में gradient, divergence and curl of a vector. अगर किसी भी कैंडिडेट ने ये क्या होंगे, अ, क्या होगा, क्या कहते हैं उसको, बी सी सी एल ई की मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन बढ़िया से की होगी, मैथमेटिक्स भी पढ़ा होगा तो divergence and curl of vector ये सब चीज़ उन्होंने पढ़ा होगा। और देखिए first order ordinary, अ, differential equation पढ़नी है जो कि बहुत ही ईजी है, don't worry, uh, we will cover all the whole syllabus. And next one is ordinary differential equation of higher order and P D. Uh, one thing you all need to notice is PD approximately, uh, more or less it is common for all the branch. Partial differential equation, uh, they have to read only introduction like first order, partial differential equation of first order. तो आप लोग को ये चीज़ लगभग लगभग पढ़नी ही है। तो देखिए देखते हैं आगे हम कि देखिए मैथमेटिक्स थ्री में यही वही सब सारी चीज़ें पढ़नी है। तो देखिए मैंने, uh, I have discussed all the fundamentals, uh, uh, and the basically overview of, uh, mathematics three and, uh, C S department को क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है। तो ऑब्वियसली कुछ हार्ड नहीं है, देख, देखा जाए तो आप लोग beginner, uh, it's very easy for you. Uh, तो देखिए आप लोग को बस थोड़ी बहुत मेहनत करनी है। आप लोग को क्या कहते हैं क्या, क्या कहते हैं थोड़ी लेबर करनी है। बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो बाय लक जो क्वालिफाई कर गए होंगे तो उन लोग का फेट इसमें बोले तो नसीब चमकने वाला है अगर वो लोग इसमें मेहनत कर ले तो, अदरवाइज़ उनका कुछ नहीं हो सकता। और देखिए बहुत सारे यूट्यूबर वगैरह हैं ना, वो कह रहे हैं कि आ, आप लोग क्लास कीजिए ही। देखिए सरकारी नौकरी आज के डेट में बहुत बड़ी चीज़ है, जो मैं बोल रहा हूँ लिसन केयरफुली, बहुत मैटर करता है गवर्नमेंट जॉब। अगर आप किसी, आपको कोई साइड कॉलेज मिल रहा है, अगर आपको बस डिप्लोमा पे जॉब चाहिए, अगर कोई साइड कॉलेज मिल रहा है जिसमें आपको अटेंडेंस करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप लोग वो भी लेके अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। वो एक, वो कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों को पर्सनैलिटी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट क्या है, वो लोग आप कब वो चीज़ आप कभी कर सकते हैं। अगर आपको प्राइवेट में जाना है तब पर्सनैलिटी डेवलपमेंट मैटर करता है, अदरवाइज उतना कुछ खास मैटर नहीं करता। बस घर ही हिला लेने से कोई यूट्यूबर नहीं बन जाता है, ठीक है ना। तो आप लोग को हाँ हॉस्टल वगैरह का इश्यू कि should you take hostel और not, what is the on which basis ragging, ragging बहुत बड़ा इश्यू है। रैगिंग क्या होता है, कैसे होता है, माने क्यों, माने किस बेसिस पे रैगिंग लिया है, तो बहुत ही हाई लेवल की रैगिंग होती है बीटेक में। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। हॉस्टल लेना है आप लोगों को, लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, उस पर मैं एक वीडियो बना दूंगा और मैं रिवील कर दूंगा कि क्या क्या कैसे कैसे होता है, नहीं होता है। माने कुछ भी जो आप लोग को फ्यूचर में प्रॉब्लम क्रिएट करेगी उसको मैं फिगर आउट करने की कोशिश करूँगा। एंड देखिए ऑनलाइन में आप लोगों को स्टार्टिंग में नहीं भरनी है फॉर्म, या ध्यान से सुनिएगा, जो डेट रहेगी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसके बाद आप लोग कीजिएगा ताकि कोई भी मिस्टेक आप लोग से कमिट नहीं हो, ठीक है ना। तो एक डायरेक्ट से आप लोग को स्टार्ट करवाने वाला हूँ, डायरेक्ट आप लोग छलांग मारिएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट आप लोग फोर्थ सेमेस्टर में चले जाइएगा बस एक महीने की स्टडी में। सो मेक श्योर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है और पूरा एंड तक वीडियो देखे होंगे अगर आप लोग तो सब कुछ जान गए होंगे। तो आप लोग अपने जो भी कोई ट्रेड है, ब्रांच है, उससे उसका कमेंट कीजिएगा आप कि क्या ब्रांच है, क्या स्टडी चाहिए, नहीं चाहिए। तो ठीक है, I think time कुछ ज़्यादा हो रहा है, तो bye bye, take care, meet you soon.